बहुत से इलेक्ट्रिशियन काम तो जानते हैं इलेक्ट्रिक का, लेकिन Washing machine में आके वो फंस जाते हैं। Washing machine की वायरिंग बहुत ही डिफ़िकल्ट होती है, लेकिन लगने में होती है, लेकिन उसको सीख जाए ना तो कुछ भी नहीं है। चलिए मैं बताता हूँ। टाइमर जब Washing machine में होता है तो इतने सारे वायर देख के हम घबरा जाते हैं, भाई इतने सारे वायर अब यहाँ कहाँ कहाँ पे कनेक्ट होगा। मोटर के इस तरह के वायर देखने से बहुत ज़्यादा लगता है, बट कैपेसिटर हटने के बाद मोटर के वायर जो है वो तीन ही रह जाते हैं, येलो, ब्लू, वाइट, ये तीन ही वायर हो जाते हैं। इन तीनों वायरों में ही कैपेसिटर होता है, राउंड घूमता है और सीधा घूमता है, उल्टा सीधा दोनों ही ये मोटर घूमती है दोनों साइड में। तो अब यहाँ पे इसकी वायरिंग का कैसे पता करें कि कौन सा वायर कैपेसिटर में लगेगा। अगर आप उल्टा फुल्टा लगा दोगे तो कैपेसिटर से फ़ैन मोटर जल सकती है। ओके, तो चलिए मैं आपको सिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मल्टीमीटर, जो कि आठ सौ नौ सौ रुपये का अप्रोक्सीमेटली आपको मिल जाएगा मार्केट में आसानी से। कंटिन्यूटी मोड पे रखे जो बजर वाला होता है। सबसे पहले मैं क्या करूँगा, कोई सा भी वायर आप डाल दीजिए, बट मैं आपको वाइट कलर से दिखाता हूँ। वाइट कलर का जैसे ही मैं वायर डालता हूँ, अब इसके साथ में मुझे या तो ब्लू या तो येलो, तो ठीक है मैं ब्लू डालता हूँ तो आप देख सकते हैं 41 यूनिट्स, यानी कि 41 का रेजिस्टेंस आ रहा है। अभी यहाँ पे येलो डालते हैं तो 41 का यहाँ पे आ रहा है। ठीक है, तो दोनों वायरों में वाइट के माध्यम से 41 41 आ रहा है, क्योंकि दो कोयल होती है ना मोटर के अंदर, दो वायरिंग होती है अलग-अलग टाइप की। ठीक है, जैसे कि हर मोटर में होती है, इंडस्ट्री में जितनी भी मोटर है सब में दो वाइंडिंग होती है। ठीक है ना। अब यहाँ पे मैं वाइट को निकाल करके ब्लू और येलो को डालता हूँ तो डबल रीडिंग आ रही है, 82 रीडिंग आ रही है उस वाइट मुका-, वाइट के मुकाबले। फिर से चेक करवाता हूँ तो देख सकते हैं वाइट के साथ में ब्लू, वाइट के साथ में येलो, दोनों में 41 यूनिट्स आ रहे हैं। अब ब्लू और येलो को लगाते हैं, वाइट को साइड करते हैं तो 82, सबसे ज़्यादा जिस वायर में रीडिंग आएगी वही कैपेसिटर के अंदर ऐड होगा, जैसे कि मैंने फ़ैन वाली वीडियो के अंदर आपको बताया था, बिल्कुल सिमिलर वही चीज़। ठीक, तो ये देख सकते हैं मैंने कैपेसिटर के दोनों वायरों को इन दोनों हाई रेजिस्टेंस वाले में कनेक्ट कर दिया है। ओके, तो अब यहाँ पे वाइट कलर का बिल्कुल साइड ये न्यूट्रल है, वाइट कलर का कॉमन यानी न्यूट्रल है, और बाकी जो दो कैपेसिटर के बाहर वायर बचते हैं ना वही रिवर्स और फॉरवर्ड है। ठीक है, तो मैं न्यूट्रल में कनेक्ट कर दिया हूँ। अब हमारे पास दो वायर बचते हैं, अलग-अलग डालना है। ठीक है, गलती से भी एक साथ मत डालना वरना मोटर जल जाएगी। तो यहाँ पे देखो टाइमर कैसे काम करता है। अभी न्यूट्रल तो कॉमन होता है और फेज़ है ना टाइमर एक एक करके देता है वायरों को। जैसे कि मैं ब्लू वायर में देता हूँ तो ये उल्टा घूमता है मोटर, देखो आपके सामने उल्टा घूम रहा है ना। अब जैसे ही मैं येलो डालता हूँ तो ये सीधा घूमने लग जाएगा इस तरीके से। ठीक है ना गाइस, तो इस तरीके से आप वायरिंग सीख सकते हैं और उम्मीद है आपने सीख भी लिया होगा। टाइमर बिल्कुल इसी तरह से काम करता है।